नमिश्कार दोस्तों सपने में पूर्वजों को देखना शुब होता है या अशुब। जानिये क्या कहता है स्वपरशास्त्र दोस्तों स्वपन शास्तर के अंसार सपने हमें भविश्य में होने वाली अच्छी भुरी गटनाओं का संकेत देते हैं इसमें यह माना जाता है कि हर एक सपने का एक अर्थ होता है जिसे व्यक्ति की जिंदगी पर भावित होती है कई बार लोग सपने में भूत पिशाज ये किसी के मौत लेकर डर जाते हैं हालांकि स्वपन शास्तर के अंसार डराने वाले सपने हमेशा पुरा संकेत लेकर नहीं आते आईए जानते हैं कि सपने में पित्रों के दर्शन का क्या अर्थ है दोस्तों सपन शास्तर के अंसार अगर सपने में आपको पित्र आपस में पाते करते नजर आए तो इसका अर्थ है कि वो आपको आगामी दिवन में आने वाले किसी परेशानी को लेकर आगा करना चाते हैं माना जाता है कि ऐसे सपने तुर्गटना से बचाने का काम करते हैं सपने में अगर आप अपने पूर्वजों को हस्ते हुए देखते हैं तो इसका मतलब है कि यहाँ एक शुप सपना है माननेता है कि यह सपने इस बात का संकीर देते हैं कि पित्रों की किर्पा सहदेव आप पर बनी रहेगी उनके आशिर्वास से घर परिवार में सुक्समिधी बढ़ती है दोस्तों इस तरह के सपने शुब नहीं होते कि हमें पित्रों को गुसा करते हुए देखने का सपना आता है तो इसका अर्थ है कि उस व्यक्ति के पितर उ उन्हीं लोगों को आते हैं जो पित्र दोश्ते पीडित होते हैं साथ ही यदि उनकी कोई ऐसी इच्छा है जो मरने से पहले अधूरी रह नहीं हो अब आपके माध्यम से अपनी इच्छा पूरा पूरी करवाना चाहते हैं सपने में मरे हुए परिजन आकर हमें आशिर्व दे रहे हैं तो इसका मतलब है कि जो भी कार्या करने की आप सोच रहे हैं उसमें आपको काम्याभी मिलेगी और इसके साथ ही सपने में समाधी देखना समस्याँ से चुटकारा मिलने की और इशारा करता है धन्यवाद दोस्तो झाल